अपनी फ़िल्म samrat prithviraj के पिटने के बाद akshay kumar ने लिया एक बहुत बड़ा फैसला। बॉलीवुड वालों का इन दिनों जो हाल हो रखा है वो किसी से छुपा नहीं है। बड़े बड़े एक्टर्स की भी इन दिनों हवा निकल गई है। akshay kumar जैसे महानायक, जिनकी हर फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सुपर डुपर हिट होती है, वो भी अब बॉक्स ऑफ़िस पर घुटने टेकते हुए नज़र आ रहे हैं। मात्र ग्यारह दिनों में akshay kumar की फ़िल्म samrat prithviraj का हाल बेहाल हो गया है। ग्यारह दिनों में फ़िल्म ने सिर्फ़ बासठ करोड़ रुपए की कमाई की है। सोचिए दोस्तों, जो फ़िल्म तीन सौ करोड़ के बजट से बनी हो, उस फ़िल्म का बॉक्स ऑफ़िस पर ऐसा हाल होना शॉकिंग है। वहीं इस फ़िल्म ने प्रोडक्शन हाउस को 200 करोड़ रुपए का चूना तो लगाया ही। इसी के साथ इसने akshay kumar के करियर और मार्केट की भी लंका लगा दी और akshay kumar के अरमानों पर पानी फेर दिया। और लगता है कि samrat prithviraj फ़िल्म के पिटने का अंदाज़ा akshay kumar को पहले ही हो गया था। तभी तो फ़िल्म के डायरेक्टर डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी से उन्होंने इस बारे में बात की थी। डॉक्टर चंद्र प्रकाश द्विवेदी ने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि जब samrat prithviraj शूट हो रही थी तो akshay kumar ने अपना मन बना लिया था कि अगर ये फ़िल्म नहीं चली तो वो अपने पुराने अंदाज में चले जाएँगे। यानी कि ऐसी फ़िल्मों को छोड़कर वो नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल और कॉमेडी फ़िल्में करेंगे। akshay kumar को ये भली भांति पता है कि लोग उन्हें कॉमेडी फ़िल्मों में ज़्यादा पसंद करते हैं, जैसे कि राउडी राठौर और हाउसफुल। डायरेक्टर चंद्र प्रकाश ने आगे मीडिया को बताते हुए ये कहा कि जब एक फ़िल्म flop होती है तो प्रोड्यूसर का दिल टूट जाता है। यशराज फ़िल्म ने पहली बार ऐतिहासिक फ़िल्म को बनाने के लिए मेहनत की थी। उनके बैनर के तले बनी ये पहली ऐतिहासिक फ़िल्म है। अगर ये फ़िल्म सक्सेसफुल हो जाती तो बैनर और भी ऐसी मूवीज़ बनाता, वरना वो पहले जैसी फ़िल्में बनाएँगे जिसमें बजट भी कम लगता है और बॉक्स ऑफ़िस पर अच्छी खासी कमाई भी कर देती है। साथ ही akshay kumar ने डायरेक्टर को यह भी कहा था कि मुझे कॉमेडी मूवीज़ बनाने के लिए ज़्यादा फ़ीस मिलती है। मैं samrat prithviraj जैसी फ़िल्म को बनाने के लिए कोशिश इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मैं कुछ अलग करना चाहता हूँ। अगर लोगों ने इसे रिजेक्ट कर दिया तो चिंता की कोई बात नहीं, मैं फिर से राउडी राठौर जैसी मसाला फ़िल्में करूँगा। वाकई दोस्तों, akshay kumar को जिस बात का डर था वही हुआ। लोगों ने ना सिर्फ़ samrat prithviraj फ़िल्म को नकारा बल्कि उनकी एक्टिंग पर भी सवाल उठाए। लोगों ने तो यहाँ तक कह दिया था कि akshay kumar बिल्कुल भी prithviraj जैसे नहीं दिख रहे हैं, बल्कि वो तो बाला की तरह दिख रहे हैं। साथ ही लोगों ने यह भी कहा था कि ना तो एक्टिंग है ना ही एक्सप्रेशन। वहीं akshay kumar की माने तो akshay kumar को फ़िल्म सुपर डुपर हिट होने की उम्मीद थी, लेकिन आलम तो यह है कि इसे देखने के लिए दर्शक तक नहीं मिल रहे हैं। और इसी बात को लेकर अब akshay kumar ने अपना मन बना लिया है कि वो अब पहले जैसी कॉमेडी फ़िल्में करेंगे। बॉलीवुड और बॉलीवुड के इतने बड़े सुपरस्टार्स के flop होने का सबसे बड़ा कारण है साउथ, क्योंकि लगातार साउथ वाले हिट पे हिट फ़िल्मों की झड़ी लगा चुके हैं। और akshay kumar की samrat prithviraj का सीधा कॉम्पिटिशन था साउथ के सुपरस्टार कमल हसन की फ़िल्म विक्रम के साथ, और विक्रम ने इसे रिलीज़ के दो दिनों में ही धूल चटा दी। तो इस बात से यह साफ साफ पता चलता है कि लोग अब साउथ की फ़िल्मों को ज्यादा प्यार दे रहे हैं। दोस्तों, आपका इस बात पर क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखें।